हेलो दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते होंगे दुनिया में बहुत से पेड़ व पौधे ऐसे हैं जिनका उपयोग पुराने समय से कई औषधिक जड़ी बूटियों के तौर पर बहुत सी शारीरिक बीमारियों को ठीक करने में किया जाता है। चलिए आज बात करते हैं ऐसा ही औषधीय पेड़ की जिसे सहजन, मुनगा या मोरिंगा की, जिसकी पत्तियां और फल स्वास्थ्य संबंधी बीमारियों को ठीक करने में काफी महत्वपूर्ण होते हैं। सहजन की पत्तियों का उपयोग भारतीय व्यंजनों, जूस और बहुत सी औषधियों को बनाने के लिए किया जाता है। सहजन की पत्तियां शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होती हैं। इन्हें खाने से शरीर को बहुत से लाभ होते हैं। ये डायबिटीज के रोगियों के लिए, अनीमिया के मरीजों के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने में आदि में बेहद फायदेमंद होता है। सहजन की पत्तियों में calcium, magnesium, phosphorus, iron, vitamin A, vitamin C आदि पोषण तत्व पाए जाते हैं, जो शरीर को स्वस्थ बनाने में सहायक होता है। ये इम्यूनिटी को बढ़ाने में बेहद कारगर है। सहजन की पत्तियों का सेवन शरीर के लिए बेहद ही लाभदायक है। दोस्तों, सहजन की पत्तियों का सेवन अलग-अलग तरीकों से किया जाता है, जिससे शरीर को होने वाले बहुत से लाभ की जानकारी हम इस वीडियो में देने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर वन, देश में हर वर्ष बहुत से लोग डायबिटीज यानी मधुमेह की बीमारी से जूझ रहे हैं। डायबिटीज मरीज जिनके शरीर में इंसुलिन की कमी होने से शुगर लेवल अधिक बढ़ जाता है, ऐसे सभी मधुमेह रोगी यदि सहजन की पत्तियों का पाउडर बनाकर या डॉक्टर की सलाह से इसके टेबलेट का सेवन करें तो इन पत्तियों में मौजूद एंटी डायबिटिक और एंटीऑक्सीडेंट्स गुण जैसे पिगमेंट शरीर में ब्लड शुगर लेवल को सामान्य करने में काफी लाभदायक होता है। नंबर टू, एनीमिया जिसे लाल रक्त कोशिकाओं की कमी कहा जाता है। यह बीमारी अक्सर लोगों के शरीर में बेहतर खान-पान न होने के चलते खून की कमी के वजह से होता है। इसके लिए एनीमिया रोगी यदि सहजन की पत्तियों का सेवन करते हैं तो इसमें मौजूद आयरन और इसके एथनोलिक एक्सट्रैक्ट से शरीर में खून की कमी को पूरा किया जाता है। नंबर थ्री, बूढ़े व वृद्ध लोगों के बढ़ती उम्र में हड्डियों में कैल्शियम की कमी से दर्द होना आम बात है। ऐसे में बुजुर्गों व बढ़ते बच्चों की हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए सहजन की पत्तियों का सेवन बेहद ही फायदेमंद होता है। इसकी पत्तियों में मौजूद कैल्शियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस जैसे पोषक तत्व हड्डियों में ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डियों का कमजोर होना जैसी बीमारी को दूर करने के लिए एंटी ऑस्टियोपोरोटिक गुण की तरह काम करते हैं, जिससे हड्डियों को मजबूती मिलती है। नंबर फोर, कई बार शरीर में इम्यूनिटी कमजोर होने से सर्दी जुकाम जैसी बहुत सी बीमारी आसानी से हो जाती है। ऐसे में शरीर में रोग प्रतिरोधक प्रक्षमता को बढ़ाने से लिए सहजन की पत्तियों का सेवन बेहद ही लाभदायक होता है। नंबर फाइव, सहजन की पत्तियों के सेवन से लिवर में होने वाली बहुत सी स्वास्थ्य बीमारी जैसे टीबी या ट्यूबरक्लोसिस जैसी बीमारी जिनसे लिवर खराब होना शुरू हो जाता है और उसमें सूजन आने लगती है, ये पत्तियां लिवर सेल्स की मरम्मत करने में तेजी लाती हैं और लिवर को ऑक्सीडेटिव क्षति से बचाने में काफी मददगार होती है। और लास्ट है नंबर सिक्स, सहजन या मोरिंगा के पत्तियों के रोजाना सेवन से कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी आती है, जिससे हृदय स्वस्थ रहता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.